दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप कोई भी फ़ोन यूज़ कर रहे हैं जैसे कि Xiaomi, Redmi, Mi, Oppo, Vivo या कोई भी स्मार्टफोन यूज़ कर रहे हैं और आपको एक प्रॉब्लम आ रही है कि आपका वो जो होम बटन होता है और बैक बटन होता है नीचे से गायब हो गए हैं और आपको बैक करने में और होम स्क्रीन में आने में दिक्कत हो रही है, तो मैं आपको बताऊंगा कि आप उन बटन्स को दोबारा वापस कैसे ला सकते हैं। अगर आप भी ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो उन बटन्स को वापस लाने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स में आना होगा। तो ये जो सेटिंग्स का आइकन दिखाई दे रहा है इस पर टैप करेंगे, फ़ोन की सेटिंग्स आ जाएगी। यहाँ पे आपने नीचे स्क्रॉल करना है, तो आप नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पे आपको एडिशनल सेटिंग्स का ऑप्शन मिलेगा, तो आप इसमें आ जाएंगे। इसमें आने के बाद आपको फुल स्क्रीन डिस्प्ले वाला ऑप्शन खोल लेना है, तो आप फुल स्क्रीन डिस्प्ले पे टैप कर देंगे। तो जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पर आपको बटन्स वाला ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आपको किसी वजह से प्रॉब्लम आ रही है और यहाँ पे ये ऑप्शन आपको नहीं मिल पा रहा है, आपने अपने फ़ोन की सेटिंग्स में दोबारा आना है। उसके बाद ऊपर ये जो सर्च सेटिंग का ऑप्शन आता है इस पर आ जाना है और यहाँ पे आपने टाइप कर देना है फुल स्क्रीन। तो जैसे ही आप यहाँ पे टाइप करेंगे आप देख सकते हैं यहाँ पे फुल स्क्रीन डिस्प्ले का ऑप्शन आपको ऊपर दिखाई दे जाएगा। आप यहाँ पे टैप करके भी इस सेटिंग में आ सकते हैं। यहाँ पे आने के बाद आपने क्या करना है, ये जो बटन्स वाला ऑप्शन है इसको टर्न ऑन कर देना है। तो जैसे ही आप ये कर देंगे आप देख सकते हैं नीचे होम बटन और बैक बटन आ गया है। तो अब आपको पता लग गया है होम बटन और बैक बटन को आप दोबारा वापस कैसे ला सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें।